जय हिंद, स्वागत करता हूँ आप सभी के हमारे अपने यूट्यूब चैनल सोल्जर्स आर्मी तैयारी पर। तो शाम के सात बज चुके हैं और आ चुका हूँ आपके बीच में आज की इंडियन आर्मी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की क्लास को लेकर। आप सबको पता है कि अभी जो है हम सब रोज शाम सात बजे इंडियन आर्मी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का क्लास कर रहे हैं और शाम सात बज चुके हैं और मैं आपके बीच आ चुका हूँ इंडियन आर्मी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की क्लास को लेकर। याद रखिएगा आज का जो हमारा पेपर है ये देखिए सोल्जर जीडी का होगा, जो कि आपका देखो जोरहट शिलोंग का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। देख सकते हो मैक्सिमम मार्क्स आपको जो है हंड्रेड की रहेगी और आपकी पासिंग मार्क्स थर्टी फाइव रखी जाएगी, लेकिन इतने से होना नहीं है। आपको कैसे भी देखो thirty to thirty five question सही करने ही होंगे इंडियन आर्मी के एग्जाम में जो है मेरिट अपना बनाने के लिए, ठीक है। तो सभी की ड्यूरेशन देखो सिक्सटी मिनट रहेगी, साठ मिनट के अंदर आपको करना होगा। चलिए तो आज के पेपर को शुरू करते हैं। पेपर शुरू करने से पहले, इस क्वेश्चन पेपर को बनाने से पहले अगर आप सब हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। उसी के साथ साथ क्लास को अटेंड कर रहे हो तो क्लास को सेशन को लाइक करो और क्लास क्वेश्चन को लाइक करने के बाद अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर किया करें। और एक बात याद रखिएगा कि क्लासेस की रूटीन आप सब देख लो, रोज दोपहर एक बजे जो अभी देखो आपकी आर्मी के स्पेशल जीके की क्लास आ रही है जो कि आपकी ऑन डिमांड रह रही है। आपसे जो भी टॉपिक बोल रहे हो कि सर एक बजे हमें पढ़ाई, उस टॉपिक का क्लास आपका ऑन डिमांड जीके जीएस पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। और रोज शाम सात बजे आपकी इंडियन आर्मी के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर की क्लास आ रही है, तो सभी क्लासेस को आप सब अटेंड जरूर करें। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। याद रखना क्वेश्चन जो है सोल्जर जीडी का है, जोरहट शिलोंग का है, ठीक है। तो चलिए आज के क्वेश्चन पेपर को शुरू करते हैं कि यहाँ पे जो है आपका, चलो तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। क्वेश्चन नंबर वन आपकी क्या है। क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे दी हुई देखो ऑन which date. और एक बात यहाँ पे याद रखना कि आज जो है आपको जो जीके जीएस का पेपर है इसमें मैं आप सबको टारगेट थर्टी आउट ऑफ थर्टी दे रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि जो भी क्वेश्चन सारे के सारे पढ़ाए हुए हैं, एक भी क्वेश्चन आपका, मैं जीके जीएस की बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं भी मैथ की बात, मैथ भी ईजी है, मैथ भी टफ नहीं है, रीजनिंग भी ईजी है, लेकिन मैं जीके जीएस की बात कर रहा हूँ अभी। जीके जीएस में जो है देखो आपको थर्टी आउट ऑफ थर्टी आज बनाने होंगे, आज एक भी नहीं छोड़ेगा, एक भी आपको क्वेश्चन नहीं छोड़ने होंगे, खास करके वैसे बच्चे जिनके एग्जाम देखिए पच्चीस जुलाई एंड उनतीस अगस्त को होने वाले, एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटने चाहिए, क्योंकि तीसों जो क्वेश्चन वो सारे सारे पढ़ाए हुए आए हुए, ठीक है। और खास करके वैसे बच्चे जो कि रेगुलर देखिए हमारा क्लास अटेंड करते हैं उनको तो और भी नहीं आज की क्वेश्चन मिस करनी होगी, सभी तीस में तीस बनाओगे, यही मैं आपसे प्रॉमिस लूंगा, तभी इस पेपर को आगे बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो पहले प्रॉमिस करो और फिर आगे बढ़ना कि हाँ तीस में तीस बनाएंगे, और आपका चैलेंज भी रहेगा ये मेरी ओर से, ठीक है। तीस में तीस आपको करनी है जीके जीएस की, ठीक है। और यदि आज आपने तीस में तीस करते हुए पेपर को नहीं फोड़ा तो आज मैं आपका सर फोड़ने वाला हूँ। सभी को जो है थर्टी आउट ऑफ थर्टी आज का जीके जीएस का मेरे को स्कोर चाहिए। सभी का मेरे को कमेंट बॉक्स में देखना है कि हमने थर्टी आउट ऑफ थर्टी जो है जीके जीएस बनाया, आप सब बताओगे, ठीक है। और अगर पेपर नहीं फोड़ा तो मैं आपका सर पक्का फोड़ दूंगा, क्योंकि सारे सारे क्वेश्चन देखो पढ़ाए हुए हैं। तो याद रखना क्या क्वेश्चन देखो, on which date international day of non violence is observed, राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है। अब ये दिवस वाला में क्लियर किया है ना, सबको पता है, तेईस मार्च को, या फिर देखिए दस दिसंबर को, या फिर देखिए दो अक्टूबर को, या फिर देखिए तीस जनवरी को। तो याद रखिएगा कि दो अक्टूबर को, ठीक है, दो अक्टूबर को जो आपका देखो राष्ट्रीय अहिंसा, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाते हैं दो अक्टूबर को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे, जो कि देखो यहाँ पे आपकी दी हुई है कि फतेहपुर सीकरी किस शासक द्वारा बनवाया गया था, शाहजहां, अकबर, हुमायूं या बाबर। चलिए जल्दी से आंसर कीजिएगा कि जो फतेहपुर सीकरी है वो किस शासक द्वारा बनवाया गया था। तो याद रखिएगा जो फतेहपुर सीकरी है ना, ये देखो आपका बनवाया गया था अकबर के द्वारा, ठीक है। सभी कोई का थर्टी आउट ऑफ थर्टी चाहिए, गलती कोई नहीं करेगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन देखो पढ़ाई हुए आ रखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि देखो यहाँ पे आपकी दी हुई है हु एमोंग, क्या क्वेश्चन, चलिए यहाँ पे देखते हैं, दिया हुआ है देखो हु एमोंग।
चलिए तो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस यहाँ पे आपसे क्या दिया हुआ देखो who among the following was known as the lady with the lamp ठीक है? इनमें से किसे लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है? क्या दिया हुआ देखो, यहाँ पे ऑप्शन क्या बताना है? लेडी विद the lamp के नाम से किसे जानते हैं, ठीक है? इंदिरा गांधी जी को या फिर देखो फ्लोरेंस फ्लोरेंस नाइटिंगेल जी को या फिर देखो सरोजिनी नायडू जी को या फिर देखो यहाँ पे एनी बेसेंट जी को। तो सबको आंसर करनी है, क्या होगी आपके आंसर्स क्या दिया हुआ देखो इनमें से किसे लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है? देखो जो राइट आंसर होगा ना इस क्वेश्चन का, वो देखो आपका क्या है तो वो देखो आपका देखो यहाँ पे फ्लोरेंस नाइटिंगल्स ठीक है? जो राइट आंसर है वो देखो आपकी फ्लोरेंस नाइटिंगल नाइटिंगल होंगी, ठीक है? इनको जो है लेडी विद the lamp के नाम से भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Indian currency notes are printed in which city भारतीय नकद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं? नागपुर में, नई दिल्ली में, नासिक में या फिर मुंबई में? चलिए सबको आंसर कीजिएगा, आपके आंसर्स क्या आ रहे हैं। तो याद रखिएगा, देखिए कि भारतीय नकद मुद्रा के जो नोट हैं वो देखो इस ऑप्शन के अनुसार आपके छपते हैं नासिक में, ठीक है? दो जगह पे छपते हैं, दोनों जगहों के नाम याद रखिएगा। पहला होता है नासिक, ठीक है? पहला में आपका नासिक जो कि आपकी एम एच महाराष्ट्र में आती है, ठीक है? और दूसरा में जो है वो देखो आपका है देवास, दूसरा में जहाँ पे छपता है वो है देवास, जो कि आपकी देखिए आती है एमपी में, याद रखिएगा, ठीक है? तो दो जगह छपते हैं नासिक और देवास में, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन में नासिक है, तो राइट आंसर क्या होगी? तो नासिक ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है देखो आपका यहाँ पे कि where are the UNO located, where where is the headquarter of UNO located? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क में है, स्विट्जरलैंड में है, पेरिस में है, जिनेवा में। जल्दी से आंसर करना सभी को एक एक क्वेश्चन पेपर। यहाँ पे देखो पांच के पांचों क्वेश्चन आपको पढ़ाए हुए आ रखे हैं, ठीक है? सभी को मैंने पांच पांच क्वेश्चन पढ़ा, देखना अभी तीस में तीसों क्वेश्चन जो आपका है इस पेपर का वो सारा सारा पढ़ाया हुआ है। तो चलिए सबके आंसर कीजिएगा कि यूएनओ का जो मुख्यालय संयुक्त राष्ट्र संघ का वो कहाँ स्थित है। तो याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है वो कहाँ है, तो वो देखो आपका ऑप्शन नंबर ए न्यूयॉर्क में स्थित है। इस प्रकार से इसके राइट आंसर देखो यूएसए भी होगी, ठीक है? संयुक्त राज्य संयुक्त राज्य अमेरिका में जो आपका न्यूयॉर्क है, तो आंसर में क्या चलेगा, यूएसए या फिर न्यूयॉर्क, ठीक है? हो गया सभी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये देखिए आपकी दी हुई है, in which year the third battle of Panipat was fought. Panipat का तीसरा युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? मैंने आपको बोला था कि पानीपत का प्रथम युद्ध और पानीपत का तीसरा युद्ध सबसे महत्वपूर्ण है, इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन आता है। देखो अभी गया है, बतानी है कि पानीपत का जो तीसरा युद्ध है वो किस वर्ष किस वर्ष लड़ा गया। चलिए सबके आंसर कीजिएगा, तो क्या होगा आंसर देखो, तो आंसर में देखो आपका ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ इकसठ होगा, ठीक है? आंसर क्या होगा, तो आंसर ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ इकसठ होगा। याद रखिएगा आपसे देखिए चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को जो है आपका देखो पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा गया था। राइट आंसर क्या होगी, तो ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि देखो यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। बतानी क्या है कि who was the founder of Brahmo Samaj. Brahmo Samaj की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दयानंद सरस्वती जी के द्वारा, राजा राममोहन रॉय जी के द्वारा, ज्योति बाई फुले के द्वारा, यहाँ पे देखिए आपका स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। सभी के आंसर आने चाहिए, बिना गलती के आंसर करना, ठीक है, क्योंकि देखो सभी को पढ़ाया, जो चीज पढ़ाया है उसमें गलतियां आपसे नहीं चाहिए। तो याद रखिएगा देखिए आप सबकी ब्रह्म समाज की जो स्थापना है वो देखो आपका किया गया था राजा राममोहन रॉय जी के द्वारा। लगभग सभी के बिल्कुल सही आंसर आ रहे। राइट आंसर क्या होगा, तो ब्रह्म समाज का स्थापना किया गया था राजा राममोहन रॉय जी के द्वारा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये देखो आपका यहाँ पे कि निम्न में से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहकर भी संबोधित किया जाता है। Who among the following is often is often referred as black pearl.
यहाँ देखो दिया क्या दिया देखो आपका मैराडोना को कहते हैं, पेले को, सेरेना विलियम्स को, या फिर देखिए वीनस विलियम्स को। क्वेश्चन देखो आपका स्पोर्ट्स वाला है, स्पोर्ट्स में पढ़ाया था आप सबको कि किस खिलाड़ी को जो ब्लैक पर्ल के नाम से भी जानते हैं, तो याद रखिएगा ब्लैक पर्ल के नाम से जो है ना किसके जानते हैं, तो ब्लैक पर्ल के नाम से जो देखो आपका जाना जाता है पेले को, ठीक है। आंसर याद रखना, राइट आंसर क्या होगी, तो option number B Pele. Pele को जो है देखो आपका जाना जाता है ब्लैक पर्ल के नाम से। हो गया सभी का। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि यहाँ पे देखो आपकी दी हुई है question number nine. Question number nine देखो आपका यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, who was the author of the book my experiment with truth. My experiment with truth पुस्तक के लेखक कौन है? यहाँ पे देखो गोविंद वल्लभ पंत, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, या फिर देखो ताज अली बेग, या फिर महात्मा गांधी। जल्दी से आंसर आना चाहिए, बिना किसी मिस्टेक के आनी चाहिए। देख रहे होगे अभी तक के सारे क्वेश्चन पढ़ाई भी आ रहे हैं, इसलिए मैंने बोला था कि थर्टी आउट ऑफ थर्टी मेरे को आपसे आज चाहिए ही चाहिए। तो याद रखिएगा कि देखो यहाँ पे जो है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ जो पुस्तक है ना, उसके जो लेखक है वो कौन है, तो वो देखो आपके महात्मा गांधी जी है। राइट आंसर क्या होगा, तो option number D Mahatma Gandhi हो गया होगा सभी का। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। ये देखो यहाँ पे आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन है, देखो upper house of the Indian parliament is known as the, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा, या फिर देखिए आपका यहाँ पे राज्यसभा। चलिए सभी को आंसर करना, लगभग हर किसी ने पढ़ रखा होगा कि भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है। तो याद रखिएगा भारतीय संसद के ऊपरी सदन को जो है देखो राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। ऊपरी सदन को राज्यसभा बोलते हैं और लोकसभा को निम्न सदन बोलते हैं, सबको याद रखिएगा, ठीक है। निम्न सदन बोलते हैं राज्य लोकसभा को और राज्यसभा को जो ऊपरी सदन बोलते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार पूछा गया है कि भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहते हैं, तो भारतीय संसद के ऊपरी सदन को देखो राज्यसभा के नाम से जाना जाता है, सबको याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो यहाँ देखो थोड़ा सा पेज जो है ना, चलिए सबको क्या यहाँ पे आने चाहिए। देखो क्वेश्चन नंबर थोड़ी सी आगे बढ़ता हूँ क्योंकि देखिए पेज मिस अरेंज हुआ है, थोड़ा सा ऊपर नीचे अरेंज हो गया है। तो क्वेश्चन नंबर टेन तक हो गया था, इलेवन से देखना है हमें, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए आपका यहाँ पे है। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है, देखो आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन है, देखो where is the, question number eleven देख लीजिए, where is the gateway of India located. Gateway of India कहाँ पर स्थित है, लखनऊ में, दिल्ली में, बंगलुरु में या फिर मुंबई में। जल्दी से आंसर करना, अभी अभी क्लियर किया था जो ऐतिहासिक स्थल करवा रहा था मैं, तो जल्दी से बताना क्या होगा, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है। तो याद रखिएगा जो गेटवे ऑफ इंडिया है ना, ये देखो आपका मुंबई में, ठीक है, और इंडिया गेट जो है वो दिल्ली में है, ठीक है। याद रखना गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में, इंडिया गेट कहाँ पर है, तो दिल्ली में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि यहाँ पे है, देखो आपका क्या है, देखो आपका यहाँ पे in India elections of Lok Sabha, in India in India election of Lok Sabha are held after year, after every year कितने देर में, भारत में लोकसभा के चुनाव कितने वर्षों बाद कराए जाते हैं। यहाँ पे देखो पांच वर्ष ऑप्शन है, बी है चार वर्ष, सी है तीन वर्ष और डी है छह वर्ष, ये आपको बतानी है। तो याद रखिएगा जो राइट आंसर है ना, लोकसभा के चुनाव सबको पढ़ाया है ना, सबको पढ़ाया, लगभग सभी को पता है। या राइट आंसर क्या होगा देखो, तो भारत में लोकसभा के चुनाव कितने वर्ष बाद कराए जाते हैं, तो ये देखो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा पांच वर्ष, ठीक है। पांच वर्षों के बाद जो है देखो भारत में लोकसभा चुनाव करवाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये है देखो which of the following which of the following rivers originates from Amarkantak. निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक है, उद्गम स्थान अमरकंटक है, ठीक है।
तो देखिए ये जो थोड़ा क्वेश्चन, ये थोड़ा सा आपका थोड़ा सा मतलब कि घुमावदार उटपटांग जैसे इसको दे रखा है, ठीक है। देखो अमरकंटक से ऐसे देखोगे तो आपकी यहाँ पे जो है आपकी दो नदियां हो जाएंगी, नर्मदा और सोन। अमरकंटक से नर्मदा देखो आपका विंध्याचल में अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है, और अगर यहाँ पे देखोगे आपका तो सोन जो अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है, तो दोनों मिल रहा है इस प्रकार से। लेकिन देखिए अगर ऐसे बढ़िएगा तो आपका सोन इसका आंसर चलेगा, ठीक है। राइट आंसर जो ऑप्शन ए हो जाएगा सोन, क्योंकि जो इंडियन आर्मी ने जो पेपर सोल्व किया था उसका जो सॉल्यूशन दिया था उसके अनुसार इन्होंने सोन को दिया है। राइट आंसर वो देखो इसका ऑप्शन नंबर ए सोन होगा, ठीक है, याद रखिएगा। अमरकंटक की पहाड़ियां देनी चाहिए पर शायद पहाड़ियों को मिस किया, तो राइट आंसर क्या होगा इसको देखो, इसका राइट आंसर देखो सोन, ठीक है। निम्न में से कौन सी नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक है, तो वो आपका सोन हो गई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, who appoints attorney general of India, Bharat के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या फिर देखिए सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, chief justice of supreme court, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। तो याद रखिएगा आपसे देखिए क्या पूछा है कि भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है, तो भारत के अटॉर्नी जनरल की जो नियुक्ति है ये देखो की जाती है ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है। आंसर क्या होगी, तो ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति हो गया सभी का। और अभी जो आपके जो अभी आपके अटॉर्नी जनरल है उनका क्या नाम है ये भी यहाँ पे आप सब जानना चाहोगे, याद रखना वेणुगोपाल है, ठीक है। अभी यहाँ पे एक चीज आप याद रखिएगा, वेणुगोपाल जो है अभी हमारे अटॉर्नी जनरल है इंडिया के, प्रेजेंट में बोलूँ तो कौन है, तो वेणुगोपाल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि देखो यहाँ पे आपकी दी हुई क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ये है देखो आपका यहाँ पे कि which place which place is known as the roof of the world, roof of the world किस स्थान को कहा जाता है, अरुणाचल प्रदेश, अलास्का, तिब्बत या फिर चीन। तो याद रखिएगा कि रूफ ऑफ the world किस स्थान को कहते हैं, तो याद रखना रूफ ऑफ द वर्ल्ड जो है ना ये आपका कहा जाता है देखो तिब्बत को, ठीक है। रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसे कहते हैं, तो रूफ ऑफ द वर्ल्ड जो है बोला जाता है तिब्बत को, पामीर का पठार ऐसे बोलते हैं पर तिब्बत का पठार भी चलता है, ठीक है। तो रूफ ऑफ द वर्ल्ड के रूप में किस स्थान को जानते हैं, तो तिब्बत को जानते हैं। चलिए फिफ्टीन जो है आपके जीके हो गए ना, ठीक है, फिफ्टीन जीके हो गए। और मेरी जहां तक उम्मीद है कि आप सबने fifteen out of fifteen GK में टच किया होगा, क्योंकि बहुत अच्छा पेपर था और सारी चीजें पढ़ी हुई आ रखी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो कि देखो आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखो आपका यहाँ पे क्या है दिया हुआ है, देखो the disease caused by the bite of a mad dog is called. पागल कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है, रेबीज होती है, मलेरिया होती है, हैजा होती है, डेंगू होती है। जल्दी से आंसर करना, बिना किसी मिस्टेक के करना। लगभग सभी को पता है, सभी को पढ़ाया है, लगभग सभी ने पढ़ा भी है, ठीक है। तो याद रखिएगा आप सब देखिए कि पागल कुत्ते के काटने से जो बीमारी होती है ना वो कौन सी बीमारी है, तो वो बीमारी है देखो आपके यहाँ पे राइट आंसर क्या होगी, ऑप्शन नंबर ए रेबीज हो गया सभी का। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि देखो यहाँ पे आपकी दी हुई है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। ये है देखो यहाँ पे आपका कि main organ of respiratory system in human body क्या है। देखो यहाँ पे मनुष्य के शरीर का प्रमुख श्वसन अंग कौन सा है बताइए। देखो गुर्दा है, त्वचा है, फेफड़ा है या हृदय है। तो आप सब जानते हैं देखिए कि मानव जो है सांस लेता है आपका देखो किस अंग से, फेफड़ा से। तो इस प्रकार कौन सा इंपॉर्टेंट हो गया, लंग हो गया, फेफड़ा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि देखो यहाँ पे आपकी दी हुई है क्वेश्चन नंबर एटीन, अठारह नंबर सवाल यह है देखो आपका after digestion protein is converted into, पाचन के पश्चात प्रोटीन किसमें परिवर्तित होता है, ग्लूकोज में, वसा में, एमिनो एसिड में या फिर देखिए सुक्रोज में। सबको बताइएगा कि पाचन के पश्चात जो है देखो आपका प्रोटीन किसमें परिवर्तित होता है। तो अगर अभी तक क्लास क्वेश्चन को लाइक नहीं किया तो किसका इंतजार कर रहे हो, क्लास अटेंड कर रहे हो तो जल्दी से क्लास क्वेश्चन को लाइक करो। और अगर चैनल पर नए हो और अगर अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा और उसको ऑल पे सेट रखना, ठीक है। तो देखिए पाचन के पश्चात जो प्रोटीन है ना किसमें परिवर्तित होता है, तो बिल्कुल सी सभी के आंसर बहुत अच्छे आ रहे हैं। राइट आंसर क्या होगा, देखो option number C amino acid, ठीक है। एमिनो एसिड में जो देखो आपका प्रोटीन परिवर्तित हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये है देखो यहाँ पे आपका कि प्रकाश संश्लेषण में अधिकतम होता है, ठीक है। बताने की जो प्रकाश संश्लेषण में अधिकतम क्या होती है, यहाँ पे नीला प्रकाश होता है, बैंगनी प्रकाश होता है, हरा प्रकाश होता है या फिर श्वेत प्रकाश होता है। तो याद रखिएगा प्रकाश संश्लेषण में जो अधिकतम प्रकाश, यहाँ के ऑप्शन के अनुसार जो राइट आंसर होगा वो देखो आपका बैंगनी है, ठीक है, वायलेट लाइट है। यहाँ के अनुसार जो राइट आंसर वो बैंगनी है, लेकिन ऐसे जो होता है वो देखो आपका लाल, याद रखिएगा लाल सबसे अधिक होता है, ठीक है। लाल जो है ये सबसे अधिक होता है और लाल के बाद जो सेकेंड नंबर पे है, लाल के बाद जो सेकंड नंबर पे आता है, याद रखिएगा लाल हो गया, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे कौन होता है, फर्स्ट नंबर पे लाल होता है। लाल के बाद जो सेकंड नंबर पे होता है वो देखो आपका बैंगनी रंग है, सबको याद रखिएगा। राइट आंसर इस प्रकार क्या हो गया इसका, तो प्रकाश संश्लेषण में अधिकतम कौन होता है, तो वो देखो आपका बैंगनी हो गया, यदि लाल नहीं दिया है तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बीस नंबर सवाल है। ये देखो यहाँ पे आपका typhoid is caused by, typhoid किसके कारण होता है, वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटीन या फिर प्रोटोजोआ। जल्दी से आंसर करिएगा, लगभग सभी ने पढ़ी है और बहुत ईजी क्वेश्चन भी है, सभी के आंसर आने चाहिए। तो याद रखिएगा आपसे देखो कि जो आपका टाइफाइड है ना ये किसकी वजह से होता है, तो जो टाइफाइड है ये देखो आपका होता है यहाँ पे राइट आंसर इसके देखो ऑप्शन बी बैक्टीरिया की वजह से, ठीक है। आंसर क्या होगी, तो ऑप्शन बी बैक्टीरिया, बैक्टीरिया की वजह से देखो आपका टाइफाइड नामक रोग जो है होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि यहाँ पे देखो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है ये चेक कर लो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, देखिए आपकी यहाँ पे जीवन की मूलभूत इकाई है, क्या दिया हुआ देखो, the basic unit of the life is, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है, कोशिकांग है, ऊतक है, अंग है या कोशिका है। सभी के आंसर आने चाहिए बिना किसी मिस्टेक के साथ, विदाउट अ सिंगल मिस्टेक। सभी का आंसर करिएगा कि देखो जीवन की मूलभूत इकाई जो है ना क्या है, सभी का आंसर आना चाहिए। तो याद रखिएगा जीवन की मूलभूत इकाई के रूप में देखो किसको देखते हैं, तो हम लोग देखते हैं देखो कोशिका को। राइट आंसर क्या होगी, तो ऑप्शन नंबर डी कोशिका, ठीक है। जीवन के मूलभूत इकाई के रूप में देखिए कोशिका को देखा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बाईस नंबर सवाल है। ये देखो आपके क्या है, the process of the process of rusting of iron is called, लोहे पर जंग लगने की जंग लगने की प्रक्रिया कहलाती है द्रव्यमान, ऑक्सीकरण, अवशोषण या फिर देखो आपका यहाँ पे जो है और यहाँ पे दिया हुआ देखो आपका अवकरण, क्या होती है। तो याद रखिएगा लोहे पर जंग लगने की जो प्रक्रिया है ना ये देखो आपका क्या कहलाता है, तो ऑक्सीकरण कहलाता है, ठीक है। ऑक्सीडेशन के रूप में जानते हैं लोहे पर जंग लगने की प्रक्रिया को ऑक्सीकरण के रूप में जो है हम सब देखा करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो ये मिस अरेंज हुआ था तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का पेज देखिए आपका ऊपर अटैच हुआ है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री जो यहाँ पे आपका दिया हुआ है ना ये है देखो आपका आवृत्ति का मात्रक है। क्या पूछा है देखो कि measure of of frequency is, आवृत्ति का मात्रक है मीटर, न्यूटन मीटर, सेकंड या फिर हर्ट्ज। तो याद रखिएगा आवृत्ति का जो मात्रक है वो देखो आपका ऑप्शन डी हर्ट्ज है, ठीक है। राइट आंसर क्या होगी? तो ऑप्शन डी हर्ट्ज। आवृत्ति के मात्रक को हर्ट्ज के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि है देखो यहाँ पे आपका which of the which of the following is a non metallic material, इनमें से कौन सा एक अचुंबकीय धातु है? यहाँ पे आपको बतानी है क्रोम, यहाँ पे देखो आपका क्या है कोबाल्ट, निकेल, टीन या लोहा। इनमें से बताना है कि कौन सा जो आपका अचुंबकीय है। सभी को पढ़ाया है, मैराथन क्लासेस को कंप्लीट किया, जल्दी से आंसर करना। निम्न में से कौन सा जो है देखो आपका एक अचुंबकीय पदार्थ है, तो याद रखिएगा कि निम्न में से जो आपका एक अचुंबकीय पदार्थ है वो है देखो टीन, ठीक है। राइट आंसर क्या होगी? तो option number C tin. Tin जो है ये देखो निम्न में से आपका एक अचुंबकीय पदार्थ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि the red colour of human blood is due to, मनुष्य के रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है? यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ इम्यूनोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, या फिर देखो आपके यहाँ पे दी हुई है हेप्टोग्लोबिन, या फिर देखिए आपका मायोग्लोबिन। तो याद रखिएगा कि मनुष्य के रक्त का जो लाल रंग है वो देखो आपका होता है हीमोग्लोबिन की वजह से। राइट आंसर क्या होगी? तो ऑप्शन नंबर बी हीमोग्लोबिन। सबकी हो गई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे आपकी क्या दी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो आपका यहाँ पे कि बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि उनमें होता है क्या है देखो यहाँ पे आपका कि clouds float in the atmosphere because of their, बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि उनमें क्या होता है, कम दाब होता है, कम यहाँ पे दिया हुआ देखो आपका कम विक्षेपण होता है, या फिर देखिए आपकी कम घनत्व होती है, या फिर देखिए कम जो है ताप होता है। क्या होता है जिसकी वजह से जो है देखो आपके बादल वातावरण में तैरते हैं। जल्दी से आंसर कीजिएगा सभी को, किसी से भी कोई मिस्टेक नहीं चाहिए मेरे को। तो राइट आंसर क्या होगा देखो, तो बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि देखिए उनमें निम्न घनत्व लो डेंसिटी होती है। राइट आंसर क्या होगी? तो ऑप्शन नंबर सी सभी को पढ़ाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका है क्वेश्चन नंबर 27, ये है देखो आपका कि फिश बर्थ थ्रू, मछली के द्वारा सांस लेती है, गलफड़ों के द्वारा, आंख के द्वारा, फेफड़ों के द्वारा या त्वचा के द्वारा। बताने की जो मछली है ना वो किसके द्वारा श्वास लेती है, ये जो आप सबको यहाँ बताएं तो याद रखिएगा जो मछली है ये देखो आपका श्वास लेती है किसके द्वारा, तो गलफड़ों के द्वारा, ठीक है। मनुष्य लेते हैं फेफड़ों के द्वारा, और जो मछलियां होती हैं ये देखिए सांस लेते हैं आपकी देखो गिल्स के द्वारा, गलफड़ों के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है, क्या है देखो आपका क्वेश्चन कि एलपीजी सिलेंडर में निम्न में से कौन सा गैस का मिश्रण पाया जाता है। LPG, LPG is a hydrocarbon consisting of a mixture of किसका, मीथेन तथा ब्यूटेन का, इथेन तथा प्रोपेन का, प्रोपेन तथा ब्यूटेन का, यहाँ पे देखो इथेन तथा ब्यूटेन का। सबको आंसर कीजिएगा। तो याद रखिएगा एलपीजी सिलेंडर जो है ना, जो आपका एलपीजी सिलेंडर है वो किन गैसों का मिश्रण है, जल्दी से आंसर करना बिना किसी मिस्टेक के। तो याद रखिएगा कि एलपीजी सिलेंडर जो है ये देखो आपका मिश्रण होता है प्रोपेन तथा ब्यूटेन गैसों का, ठीक है। जो आपका एलपीजी सिलेंडर ये देखो आपका मिश्रण है प्रोपेन तथा ब्यूटेन गैसों का, सबका हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो कि देखो यहाँ पे आपकी दी हुई है कि मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा होती है, the quantity of blood in human body is, मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा होती है चौदह प्रतिशत, एक प्रतिशत, सात प्रतिशत या फिर देखिए नब्बे प्रतिशत। सबके आंसर कीजिएगा कि the quantity of the the quantity of blood in human body कितना होता है, ये जो आप सबको यहाँ बताएं तो याद रखिएगा कि मनुष्य के शरीर में जो रक्त की मात्रा होती है वो देखो आपका ऑप्शन नंबर सी सात परसेंट होता है, लेकिन ऐसे देखोगे तो वो देखो आपका पांच से छह लीटर होता है अगर लीटर में पूछे तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे जो कि देखो आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी है। ये देखो आपका यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि one horse power equal to what, एक horse power equal to what कितना होता है, छह सौ छियालीस, आठ सौ छियालीस, सात सौ छियालीस, अभी देखो ऑप्शन नंबर डी पांच सौ छियालीस।
तो याद रखिएगा एक हॉर्स पावर, ठीक है, एक हॉर्स पावर में कितना वाट होता है, टोटल देखो आपका 746 वाट होता है। राइट आंसर क्या होगा, तो वो देखो आपका है ऑप्शन नंबर सी 746 वाट। सभी का क्लियर है, किसी से मुझे नहीं लगता है कि कोई मिस्टेक की होगी आप सबने। और याद रखें कि जो कमेंट बॉक्स उसमें मेरे को सभी का थर्टी आउट ऑफ थर्टी चाहिए, ठीक है। तो चलिए कुछ मैथ क्वेश्चन देख लो यहाँ पे। तो यहाँ पे देखोगे आप सब तो मैथ क्वेश्चन देख सकते हो, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, सेक्शन सी है, देख सकते हो वह बड़ी से बड़ी संख्या बजाय तो तीस तिरपन निन्यानवे को विभाजित करने पर एक समान शेषफल बचे। नेक्स्ट है कि एक संगीत विद्यालय सदस्य लड़के हैं, उन लड़कियों की संख्या इतनी है तो लड़कों की संख्या ज्ञात करें, बिल्कुल ईजी सा थर्टी परसेंट निकाल दो इसका। तो देखो सभी क्वेश्चन देखो उतने कोई टफ नहीं, गुणनफल दे रखा है आपका, देखो यहाँ पे महत्तम समापवर्तक दे रखा है तो आपको सिंपल लघुत्तम समापवर्तक पूछा है, तो ये आप सब कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो आपको सब करवाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल ईजी बेस के क्वेश्चन रख रखे हैं, कोई वैसे क्वेश्चन आपके आए नहीं हुए नहीं है, सभी क्वेश्चन आपको पढ़ाए हुए हैं, ठीक है। अब देखिए बहुत सारे बच्चे बोलते हैं आउट ऑफ देखिए थर्टी आउट ऑफ थर्टी बताना, ठीक है, कितने आपने क्वेश्चन सही किए सबको बताना। देखो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, दो दिन से बोल रहे हैं सर आप मैथ्स के क्वेश्चन क्यों नहीं बनवा रहे हो, तो याद रखिए कि ये जो पेपर है ना इस पर देखो मैथ्स के क्वेश्चन सोल्व करना पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये पीडीएफ अलग है, ठीक है, उतनी बड़ी पीडीएफ टाइप नहीं है कि उतना स्पेस मिलेगा आपको मैथ क्वेश्चन सोल्व करवा पाए, उतनी बड़ी स्पेस है नहीं, तो मैथ क्वेश्चन देखो उतने अच्छे सोल्व हो नहीं पाएगी। अब बात बची कि देखो अलग से टाइप क्यों नहीं करते, देखो अलग से टाइप अगर करने जाऊंगा तो आप सब में से कुछ बच्चे ऐसे आएंगे जो बोलेंगे कि फेक है, ठीक है, ये पेपर सही नहीं है, आपको कहाँ से मिला, ये पेपर सही नहीं। लेकिन देखो जब आपको ओरिजिनल पेपर पे क्वेश्चन करवाते हो तो आप सबको लगता है कि हाँ भाई देखो ये कोड दिया हुआ है यहाँ पे, इधर देख सकते हो नंबर्स दे रखे इन्होंने, तो लगता है कि ओरिजिनल पेपर पे बनवा रहे हैं। लेकिन यही अगर मैं अलग से टाइप करके ला दूंगा ना आप सबके लिए, तो आप सब में से कुछ बच्चे ऐसे खड़े हो जाएंगे जो बोलेंगे कि फेक है, फॉल्स पेपर है, रियल पेपर नहीं है। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं, ठीक है, ये मैंने नोट डाउन किया है आप सब में, कुछ होते हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप सबको कुछ होते हैं ऐसे, ठीक है। तो उन्हीं को ध्यान में रखते हुए देखिए मैं देखो आपका अलग से इन पेपर्स को टाइप नहीं कर रहा हूँ, अलग इन पेपर्स को अगर इन पेपर्स को अलग से टाइप करूंगा तो कुछ बच्चे ऐसे आएंगे जो बोलेंगे कमेंट में कि ये आप फॉल्स बता रहे हो, पेपर ओरिजिनल ही नहीं है। तो इसीलिए सिंपल आपको पूरा का पूरा पेपर का जो पीडीएफ है, जो फोटो क्लिक करके जो हमसे पीडीएफ बनाए तो उसी पीडीएफ में आपको टोटल सोल्व करवा दे रहा हूँ, जिससे आपका कवर अप हो जाए और आपको भरोसा रहे, ठीक है। तो अब देखो जो बात रही कि मैथ्स के क्वेश्चन नहीं बन रहे, तो देखो मैथ्स के क्वेश्चन तो बनाने पॉसिबल नहीं, इसलिए नहीं बनवा रहा हूँ। तो सभी को जीके जीएस बनवाई जा रही है प्रीवियस ईयर में, सभी को अपना स्कोर बताइएगा कि आज के जो थर्टी क्वेश्चन हुए उसमें से आपने कितने क्वेश्चन को सही किया है। तो ऑल ऑफ you bye. अब सीधे आपसे मिलूंगा देखो मैं अब कल दोपहर एक बजे, जब आएगी देखो आपकी इंडियन आर्मी के जीके जीएस की ऑन डिमांड क्लास। तो all of you bye and जय हिंद जय भारत। मिलता हूँ देखो सीधे आपसे कल दोपहर एक बजे। All of you bye and जय हिंद जय Bharat, good night to all of you, sweet dreams, सभी अच्छे सो। मिलते हैं आपसे देखो सीधे कल दोपहर एक बजे। All of you bye and जय हिंद जय Bharat, sweet dreams to all of you, have a good night, जय हिंद एंड जय Bharat to all of you.